अपके साथ मैं हूँ दिबिका सारा अर्फीन की क्लास तो एकता कपूर ने लगा दी अर्फीन खान घर से बाहर होंगे लेकिन उससे पहले जिस तरीकी से धोया है एकता कपूर ने कमाल कद होया है हाला कि सल्मान खान की बात थोड़ी अलग होती अगर इस हफते सल्मान खान आते क्योंकि इस हफते बहुत बवाल हुआ है घर के अंतर सल्मान को डिफिनेटली घरवालों ने भी मिस किया होगा और तो और फैन से भी बहुत ज़्यादा मिस किया होगा लेकिन एकता कपूर ने किस तरीके से बैंड बचा दी सारा अरफीन की और एक्सपोस कर दिया उन्हें ये कहते हुए कि नॉमिनेशन की वजह से तुमने ये सारा राय था फिलाया है हलाकि बात मानने को तयार नहीं हुई सारा अरफीन और ये क्लास लगाना बहुत ज़रूरी था क्योंकि बिग बॉस ने जब फिजिकल वॉलिंड कर रही थी वहाँ पर सारा अरफीन खान तब भी कुछ नहीं कहा सिर्फ उन से यही रिक्वेस्ट करते रहे कि सारा माइक पहन लो माइक पहन लो आप ऐसे में एक्ता कपूर ने क्लास लगाई लंका लगा दी सारा की किस तरीके से चलिए बताएं कि आपको और एक्सपोस करकर दिया सारा को वेल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लिजे ताकि सारी कि सारी लेटिस ख़बरे आप तक पहुं सके जल से चल सारा से ये कहती हुए रजराई एक्ता कपूर की तुम अविनाश को इंस्टिगेट करती हो जब तुम्हें पता है कि वो कुछ नहीं कर रहे है तो इंस्टिगेट कर क्यों रही हो यही तुम्हारा गेम है और यह सारी प्लानिंग प्लोटिंग तब से हुई है जब से आप नॉमिनेटिड है और यह घर वाले भी अग्री करते हुए नजर आए और तो और सारा के खिलाफ शिल्पा ने भी कहा कि सारा ने जो बाते बोली बहुत गलत बोली एक तक अपूर ने ये भी कहा कि दूर्द पीता हुआ बच्चा है नैपी बदल लो, पती पतनी और वो इस तरह की बाते तुम शो में बोल रही हो तो सारा ने कहा कि इसने भी तो मुझे कहा था कि भौकती रहती है लेकिन वो भौकने वाली बात तब हुई थी जब अविनाश को continue target किया जा रहा था जब अविनाश के साथ physical violence हुआ उसके बात जाकर आप जब ताने मार रहे थे तब ये बात ही निकले थी तो ऐसे में एकता कपूर ने धो दिया सारा अरफीन को और सारा अरफीन के बारे में यही कहा और ये गेम आपका तब से शुरू हाँ है जब से आप nominated हुई है वेल आपको भी ऐसा ही लगता है कमेंट कर ज़रू पताईएगा